Hello friends, welcome to digital classes. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे फ्लिप फ्लॉप के बारे में। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्लिप फ्लॉप। इस वीडियो के अंदर मैं फ्लिप फ्लॉप से रिलेटेड जितने भी आपके डाउट्स होते हैं, जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं फ्लिप फ्लॉप से रिलेटेड, चाहे आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हो या आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम हो, हम सब इसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो इसे स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए सबसे पहले कि what is flip flop. Flip flop होता क्या चीज़ है? Flip flop is a binary cell capable of storing one bit of data. Flip flop का use one bit of data को स्टोर करने के लिए किया जाता है। एक सिंगल फ्लिप फ्लॉप एक सिंगल बिट ऑफ डेटा को स्टोर करता है। Next is flip flop is a sequential circuit. अब सिक्वेंशियल सर्किट क्या होता है? देखिए, ऐसा सर्किट जिसका आउटपुट प्रेजेंट इनपुट और पास्ट आउटपुट पे डिपेंड करता हूं, कि मतलब अभी हाल फिलहाल आप क्या इनपुट दे रहे हो और लास्ट टाइम क्या आउटपुट आया था, प्रेजेंट इनपुट पर भी और पास्ट आउटपुट पर भी, दोनों के ऊपर डिपेंड करता है जो न्यू आउटपुट आने वाला है। तो ये होता है सिक्वेंशियल सर्किट। तो flip flop is a sequential circuit. Next is flip flop contain memory element to store past output. देखिए हमने अभी बोला कि फ्लिप फ्लॉप क्या है, सिक्वेंशियल सर्किट, तो इसका मतलब ये पास्ट आउटपुट पे डिपेंड करता है इसका जो प्रेजेंट आउटपुट है। तो जो पास्ट आउटपुट होता है उसे स्टोर करने के लिए फ्लिप फ्लॉप मेमोरी एलिमेंट का यूज करता है, मतलब मेमोरी डिवाइस का यूज करता है पास्ट आउटपुट को स्टोर करने के लिए। Next is flip flop contain memory element to store past output. Flip flop has two output. Flip flop में टोटल टू आउटपुट्स होते हैं, normal output and complement output. आप देखेंगे जब हम इसके डायग्राम और टेबल्स डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर दो आउटपुट आपको मिलेंगे, एक क्यू और एक क्यू बार, कि नॉर्मल आउटपुट और नॉर्मल आउटपुट का कॉम्प्लीमेंट मतलब बार लगाना। तो हम दोनों के बारे में यहाँ डिस्कस करेंगे कि इसके टू आउटपुट्स होते हैं। आगे बढ़ते हैं। There are mainly four types of flip flop. Flip flop total four categories के हैं। First is S R flip flop, second is J K, third is delay flip flop या डी फ्लिप फ्लॉप भी बोलते हैं, and fourth one is the T flip flop या टॉगल फ्लिप फ्लॉप। तो इन फोर कैटेगरीज के हैं। इन फोर के बारे में हम वन बाय वन सबके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो काफी लंबी होने वाली है, तो इसको लास्ट तक जरूर देखें। ठीक है, सबसे पहले आता है S R flip flop. S R में क्या होता है? एस आर की फुल फॉर्म ही क्या है? Set reset flip flop is a design with the help of two NOR gates. इसको डिजाइन करने के देखिए मल्टीपल मेथड्स है, या तो टू नोर गेट्स का यूज कीजिए या टू नैंड गेट का यूज कीजिए। फ्लिप फ्लॉप बनाने के लिए टू नोर गेट भी यूज में लेकर आ सकते हैं, टू नैंड गेट भी यूज में लेकर आ सकते हैं। तो फर्स्ट डायग्राम देखिए, यहाँ पर हमने क्या यूज किया हुआ है, नोर गेट का यूज किया हुआ है। ये एक नोर गेट है, ये एक नोर गेट है। दो नोर गेट के बीच में हमने क्या किया, देखिए हमने इसको एस और आर हमने क्या किया, एज ए इनपुट दिया, और इसका जो आउटपुट होगा, मैंने आपको बोला था कि इसके हमेशा दो आउटपुट आएंगे, एक क्यू और एक क्यू बार, दो आउटपुट है। पहले का जो आउटपुट है that is the Q, उसको हमने दूसरे नोर गेट के इनपुट में दे दिया।
और दूसरे का जो output that is the Q bar वो पहले के इनपुट में दे दिया। तो ये जो बेसिक डायग्राम है एस आर फ्लिप फ्लॉप का, आपको देखिए एस आर का डायग्राम अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि जो बाकी जो फ्लिप फ्लॉप है वो एस आर और जेके के ऊपर ही बेस्ड है। तो अगर आपका एस आर और जेके ये दोनों अच्छे से क्लियर है तो बाकी फ्लिप फ्लॉप समझने में या आपको काउंटर्स समझने में या रजिस्टर्स को समझने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपको ये दो फ्लिप फ्लॉप के टॉपिक अच्छे से क्लियर होने चाहिए। तो ये लॉजिक डायग्राम था using the NOR gate creating of S R flip flop. अब इसी को मिलता जुलता देखिए, नैंड गेट देखिए, बिल्कुल मिलता जुलता डायग्राम है। यहाँ पर वो देखिए एस और आर, एस और आर है। यहाँ पर दो हमने नैंड गेट को यूज में लेकर आए हैं, सेम काम किया हुआ है, एस और आर एज ए इनपुट दिया है, इसका आउटपुट को इसके इनपुट में और इसका आउटपुट को इसके इनपुट में दिया है। इस ऊपर वाले डायग्राम को देखिए और इस डायग्राम को देखिए, दोनों डायग्राम एकदम मिलते जुलते हैं। तो ये क्या हो गया आपका यूजिंग नोर गेट और यूजिंग नैंड गेट, इन दोनों को से हमने क्या कर दिया, एसआर बना दिया। एसआर का एक थर्ड डायग्राम और है, आपको जैसे जैसे आप बुक्स में पढ़ते हो या गूगल करोगे आपको हर जगह पर अलग अलग डायग्राम मिलेंगे। मतलब आपको ये तीनों डायग्राम में से जरूरी नहीं है कि तीनों के तीनों ही मिले, कहीं जगह पर आपको फर्स्ट डायग्राम मिलेगा, कहीं सेकंड और कहीं थर्ड। तो मैंने आपको यहाँ पर तीनों ही डायग्राम के बारे में दिखाया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर ये जो था नोर गेट, नोर गेट का यूज करके बना हुआ था एसआर, इसके आगे हमने दो एंड गेट और यूज कर दिए और क्लॉक पल्स लगा दी। ऐसा करने से क्या हुआ, एसआर के कुछ लिमिटेशंस थी, कुछ प्रॉब्लम्स थी एसआर की, उस प्रॉब्लम को दूर करते हैं अगर हम यहाँ पर एंड गेट और लगा देते हैं। क्या प्रॉब्लम है वो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो NOR gate, only NOR gate और ओनली नैंड गेट यूज करते हुए जब एसआर बनाते हैं तो उसके अंदर इनपुट के अंदर कहीं ना कहीं एक ड्रॉबैक आता है, उसको दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, इसके साथ में एंड गेट का यूज में लेकर आते हैं, दो एंड गेट को यूज में लेकर आते हैं। तो यह था आपके एसआर का डायग्राम के बारे में। उसके आगे बढ़ते हैं ट्रुथ टेबल। देखिए पेपर में आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम के अंदर हमेशा ट्रुथ टेबल, करैक्टरिस्टिक्स टेबल के बारे में पूछा जाता है, तो उस टेबल को अच्छे से समझिए। देखिए एस और आर आपके टोटल कितने इनपुट्स हैं, दो इनपुट्स हैं, एस और आर। दो के कितने कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, बिट्स वाइज फोर कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं, दोनों जीरो हो, ये जीरो हो, ये वन हो, वन जीरो हो और वन वन हो। टोटल फोर कॉम्बिनेशन पॉसिबल है जीरो और वन की फॉर्म में एस और आर इनपुट के लिए। हमारे पास टोटल फोर इनपुट्स है, फोर टाइप्स ऑफ इनपुट्स है। तो देखिए जब दोनों ही जीरो, एस इनपुट भी जीरो है, आर इनपुट भी जीरो है, तो क्या आउटपुट आएगा, क्यू एन प्लस वन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रेजेंट इनपुट, प्रेजेंट आउटपुट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रेजेंट आउटपुट, मतलब अब क्या आउटपुट आने वाला है। और क्यू एन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये प्रीवियस आउटपुट को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि आपको पता है जब भी हम फ्लिप फ्लॉप की बात करते हैं तो हमें प्रेजेंट आउटपुट और पास्ट आउटपुट दोनों के बारे में डिस्कस करना होता है। तो क्यू एन प्लस वन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रेजेंट आउटपुट को, ये पास्ट आउटपुट को। तो कह रहे हैं जब दोनों की वैल्यू जीरो है, सेट भी जीरो है, रीसेट भी जीरो है, तो हमेशा जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, पास्ट आउटपुट आएगा। जो पिछली बार आउटपुट था वही आउटपुट आपको मिलेगा, आउटपुट में कोई चेंजेस नहीं होंगे।
अगर सेट जीरो है, रीसेट वन है, सेट को जीरो कर दिया, सेट जीरो है तो आउटपुट भी जीरो आएगा, सेट जीरो तो आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा। अगर सेट वन है तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। एस वाली लाइन को देखते हुए आपने आंसर लिखना है, सेट जीरो तो आउटपुट जीरो, सेट वन तो आउटपुट क्या होगा, वन होगा। अब देखिए यहाँ क्या कहता है, सेट वन है और रीसेट को भी वन करने की कोशिश की जा रही है। इस लाइन को कैसे रीड करेंगे, set is already one and we are doing to do reset one, और हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, रीसेट को वन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि सेट भी वन हो जाए और रीसेट भी वन हो जाए। सेट वन का मतलब क्या हो गया, सेट कर रहे हैं मतलब वन की वैल्यू सेट कर, वन सेट कर रहे हैं, और रीसेट करने मतलब उस वन को वापस से एक जीरो भी करने की कोशिश कर रहे हैं। रीसेट करने का मतलब क्या है, जीरो करना। तो किसी चीज को वन करने की भी कोशिश कर रहे हैं और उसको जीरो करने की भी कोशिश कर रहे हैं, दोनों पॉसिबल नहीं है एक टाइम पे। तो इस कारण से इस आउटपुट को क्या बोला जाता है, इसका आउटपुट जाता है इनडिटर्मिनेट या इनवैलिड। इस केस को इनवैलिड बोला जाता है। अभी हमने बात की थी ऊपर लॉजिक डायग्राम के लिए कि क्या बोला था हमने कि यहाँ पर एसआर में एक प्रॉब्लम होती है जिस कारण से हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम एंड गेट का यूज में लेकर आते हैं। तो ये जो फोर्थ था आपका टाइप ऑफ इनपुट, इसमें क्या होता है, वन वन के केस के अंदर ये इनवैलिड या इनडिटर्मिनेट होता है। इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एंड गेट का यूज में लेकर आते हैं। एंड गेट को यूज में लेकर आने से ये जो फोर्थ केस होता है वो भी एसआर के अंदर क्या हो जाता है, रिजोल्व हो जाता है। तो आगे बढ़ते हैं, ये रहा एसआर के ट्रुथ टेबल। इस ट्रुथ टेबल को आपने दिमाग में रखना है, इसी के बेस पर हम क्या करेंगे, करेक्टरिस्टिक टेबल बनाएंगे। देखिए यहाँ पर करेक्टरिस्टिक टेबल को समझते हैं। आपके पास एस और आर दो थे, एस और आर के अंदर देखिए हमने क्या किया, एस जीरो आर जीरो हमने दो बार लिखा, फिर जीरो फिर जीरो, कि एस और आर की वैल्यू जीरो है तो पास्ट इन पास्ट आउटपुट की बात कर रहे हैं। पास्ट आउटपुट या तो जीरो हो सकता है या क्या हो सकता है, वन हो सकता है। इन दोनों की वैल्यू अगर जीरो हो तो के वन की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, इन दोनों की वैल्यू जीरो हो तो आउटपुट वन भी हो सकता है। पास्ट आउटपुट की बात हो रही है, आपने इन तीनों को देखना है। अब देखिए अगर सेट जीरो है रीसेट वन है, हमने ट्रुथ टेबल को यूज किया हुआ है, बस टू टाइम्स लिखा हुआ है, डबल्स लिखा हुआ है। देखिए जीरो वन है, जीरो वन दोनों बार लिखा। तो अगर सेट जीरो है रीसेट वन है, उस केस में क्यू एन की वैल्यू पास्ट आउटपुट की वैल्यू या तो जीरो हो सकती है या वन हो सकती है। सेम है जिधर सेट वन है रीसेट जीरो है तो क्यू एन की वैल्यू या जीरो हो सकती है या वन हो सकती है। सेम है जिधर सेट वन है और रीसेट भी वन है, सेट वन है रीसेट भी वन है, उस केस में क्यू एन की वैल्यू या तो जीरो हो सकती है वन हो सकती है। तो हमने क्या किया, टोटल ये कॉम्बिनेशंस को राइट कर लिया एस आर और क्यू एन के लिए, सेट रीसेट और पास्ट आउटपुट के लिए लिख लिया। अब करेक्टरिस्टिक टेबल में हमने ये देखना है कि हमारा जो प्रेजेंट है वो क्या आने वाला है। अब आप ट्रुथ टेबल को दिमाग में लेकर आइए, हमने पढ़ा था कि अगर सेट और रीसेट दोनों जीरो हो, सेट भी जीरो हो रीसेट भी जीरो, तो आउटपुट क्या आता है, क्यू वन आता है। क्यू वन का मतलब है अगर क्यू वन की वैल्यू जीरो है तो जीरो आएगा प्रेजेंट आउटपुट, क्यू वन की वैल्यू वन है तो प्रेजेंट क्या आएगा, आउटपुट वन आएगा। तो इसके अकॉर्डिंग आएगा क्यू वन के अकॉर्डिंग। अगर सेट जीरो हो तो आउटपुट क्या आता है, तो प्रेजेंट पास्ट कुछ मर्जी हो हमेशा आउटपुट जीरो ही आता है।
अगर सेट वन हो तो पास्ट आउटपुट आपका कुछ भी हो हमेशा क्या आएगा, वन ही आएगा। अगर सेट वन है तो वन आएगा, सेट जीरो है तो जीरो आएगा। और सेट और रीसेट दोनों ही क्या हो, वन हो, सेट और रीसेट दोनों ही क्या हो, वन हो, तो आउटपुट क्या आता है, इनवैलिड या इनडिटर्मिनेट होता है। तो इनवैलिड या इनडिटर्मिनेट हमने कर दिया, मतलब एक्स एक्स का मतलब क्या है, ये इनवैलिड या इनडिटर्मिनेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके आगे बढ़ते हैं हम, देखिए करेक्टरिस्टिक इक्वेशन। देखिए करेक्टरिस्टिक इक्वेशन कैसे फाइंड की जाती है, उसके लिए अगर आप चाहते हो कि मैं आपको बताऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको इसकी भी डिटेल में बताऊंगा। लेकिन अभी के लिए आपने क्या करना है, करेक्टरिस्टिक इक्वेशन को लर्न करना है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि एसआर के लिए जो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन होती है वो क्या होती है। तो इसका जो फॉर्मूला है आपने याद रखना है, क्यू एन प्लस वन, मतलब जो प्रेजेंट आउटपुट है वो क्या होता है, that is S plus R bar, ये आर बार है, आर के ऊपर बार लगा हुआ है, देन क्यू एन ये होता है। ये निकाला कैसे जाता है, इसकी कैलकुलेशन कैसे होती है, देखिए हमने के मैप पढ़ा है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में के मैप होता है। एस आर और क्यू एन के लिए आप क्या करिए, इस टेबल का के मैप बनाइए और के मैप बनाने के बाद क्यू एन प्लस वन की वैल्यू को फाइंड आउट कीजिए, तो आपकी यही इक्वेशन आएगी जो हमने यहाँ पर गिवन है। तो आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम के अंदर या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये फॉर्मूला पूछ लिया जाता है, तो आपको इसको एज इट इज लर्न करना है। उसके आगे बढ़ते हैं जेके फ्लिप फ्लॉप के लिए। जेके फ्लिप फ्लॉप क्या होता है, in S R flip flop, S R की क्या कमी थी कि उसके अंदर एक इनवैलिड स्टेट थी। Invalid state is present when both inputs are one, जब दोनों वन वन थे, सेट भी वन था रीसेट भी वन था, उस केस में इनवैलिड स्टेट आ रही थी, इनवैलिड या इनडिटर्मिनेट स्टेट आ रही थी। उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए जेके फ्लिप फ्लॉप का यूज किया जाता है। देखिए आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज और बता दूं, अगर आपको इस के नोट्स आपको चाहिए तो आप इस वेबसाइट के ऊपर जाकर भी नोट्स को देख सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, avoid this JK flip flop use, invalid state को दूर करने के लिए जेके फ्लिप फ्लॉप का यूज करते हैं। JK flip flop is a refinement of SR flip flop, SR का ही रिफाइनमेंट है, उसी को ही रिफाइन करके हमने क्या किया हुआ है, जेके बनाया हुआ है। अब आप देखिए इस डायग्राम को देखिए, ये डायग्राम बिल्कुल आपको थर्ड डायग्राम जो हमने एसआर का थर्ड डायग्राम पढ़ा था बिल्कुल इससे मिलता जुलता है। देखिए दो नोर गेट का यूज किया हुआ है और एंड गेट का यूज किया हुआ है। मैंने वहां पर भी बोला था कि जो था फोर्थ स्टेट थी इनवैलिड स्टेट, उसको प्रॉब्लम को दूर करने के लिए वहां पर हमने एक डायग्राम पढ़ा था, वो डायग्राम और ये डायग्राम देखिए बिल्कुल सेम है डायग्राम। तो इसे क्या कहते हैं, जेके फ्लिप फ्लॉप का ये डायग्राम है। इसके अंदर जे और के हमने क्या दिया, एज इनपुट दिया, क्लॉक पल्स दी, क्लॉक पल्स जब पॉजिटिव होगी तभी ये अपना आउटपुट जनरेट करेगा। और यहाँ पर हमने वही एस आर लगाया हुआ है, देखिए ये पीछे एस आर हो गया, इसके आगे हमने एंड गेट लगाया हुआ है। तो इस डायग्राम को आप अपने दिमाग में रखना, ये जेके फ्लिप फ्लॉप का लॉजिक डायग्राम है।
उसके बाद ट्रूथ टेबल देखिए बिल्कुल मिलती जुलती है। अगर आपको एस आर बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया तो जे के, टी और डी पढ़ने में बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। देखिए दोनों जीरो हो तो एस और आर की तरह पढ़िए। एस और आर में क्या था, अगर दोनों जीरो होते थे तो क्या आउटपुट आता था, क्यू एन, प्रीवियस आउटपुट आता था, तो वही आउटपुट आया। अगर एस जीरो होता था, ये इसको सेट मान के चलिए, जे एक तरह से सेट है, एस की तरह काम करता है। अगर सेट जीरो होता था तो आउटपुट क्या आता था, जीरो आता था। सेट वन होता था आउटपुट क्या आता था, वन आता था। दोनों वन होते थे तो वहां क्या आता था, इनवैलिड आता था। बस यहां पर आके चेंज हो जाता है कि दोनों वन हो तो ये क्या हो जाता है, टोगल केस हो जाता है। टोगल का मतलब क्या है, जो प्रीवियस आउटपुट था उसका बार हो जाना। प्रीवियस आउटपुट क्या था, क्यू एन, उसका बार हो गया। बार का मतलब क्यू एन बार एन आता है आंसर। तो आपका सिर्फ ये फोर्थ जो एंटिटी है वो ही चेंज होगी, बाकी तीन जो है वो एस आर वाले ही आउटपुट आएंगे। दोनों जीरो पर क्यू एन, सेट अगर वन है मतलब जे अगर वन है तो क्या आएगा, वन आएगा। अगर जे जीरो है तो जीरो आएगा, दोनों वन है तो टोगल हो जाएगा। तो आपने ये टेबल को याद रखना है। ये ट्रूथ टेबल हो गई। इसी तरीके से अगर हम आगे इसकी करेक्टरिस्टिक टेबल वो कैसे बनती है आपको मैंने पहले भी बताया था एस आर के अंदर, यहाँ पे देखते हैं। देखिए वही करना है आपने, जे और के की जो भी वैल्यूज है उनको टू टू टाइम्स लिख देना है। जीरो जीरो को दो बार लिख लिया, जीरो वन को भी टू टाइम्स लिख लिया, वन जीरो को टू टाइम्स लिख लिया और वन वन को भी टू टाइम्स लिख लिया। सबसे पहले तो लिख लिया। अब देखिए अगर जे और के दोनों जीरो हो तो उसके लिए पॉसिबल क्या है, क्यू एन मतलब प्रीवियस आउटपुट या तो जीरो होगा या क्या होगा, वन होगा। सेम अगर जीरो वन है मतलब जे जीरो है के वन है तो इस केस में भी क्यू एन या तो जीरो होगा या वन होगा। सेम एज वन जीरो के लिए क्यू एन या तो जीरो होगा या वन होगा। जे के के लिए अगर दोनों वन वन है तो या तो जीरो होगा या वन होगा। अब इनके लिए क्यू एन प्लस वन की वैल्यू सोचते हैं। अगर जे और के दोनों जीरो होता है तो हमारा आउटपुट क्यू एन आता है। ट्रूथ टेबल को याद कीजिए क्या आउटपुट आता है, क्यू एन। क्यू एन का मतलब अगर क्यू एन जीरो है तो जीरो आउटपुट आएगा, क्यू एन वन है तो वन आउटपुट आएगा। अगर जे जीरो है के वन है, जे जीरो है के वन है तो आउटपुट हमेशा जीरो आता है। देखिए दोनों केस में जीरो आउटपुट है, बिल्कुल है। जे वन है के जीरो है, जे वन के जीरो, उस केस में आउटपुट हमेशा वन आता है, वन गिवन है। जे और के दोनों वन वन हो तो आउटपुट क्या आएगा, टोगल हो जाएगा। टोगल का मतलब क्यू एन अगर जीरो है तो आउटपुट वन आएगा, क्यू एन अगर वन है तो आउटपुट जीरो आएगा। बिल्कुल अगर ट्रूथ टेबल दिमाग में है तो करेक्टरिस्टिक टेबल बनाना कोई हार्ड ही नहीं है। सेम है जिसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो कि आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, इस इक्वेशन को याद रखिए, Q N plus one equals to J Q bar N plus K bar Q N. यहाँ पर क्यू बार का क्यू का बार है और यहाँ पर के का बार है, तो इस इक्वेशन को आपने एज इट इज लर्न करना है। अगर आप चाहते हो कि ये इक्वेशन कैसे आई है तो इसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको इसका भी एक वीडियो बनाकर इसका पूरा सोल्यूशन आपको दूंगा।
Next is the delay flip flop या D flip flop. It is also called the transparent latch because in a D flip flop input and output are equal. देखिए सबसे इजी है डी फ्लिप फ्लॉप, जो इनपुट दोगे वही आउटपुट आपका आएगा, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, ट्रांसपेरेंट लैच बोला जाता है। एक देखिए बार बार वर्ड आ रहा है लैच, लैच क्या होता है फिक्र मत कीजिए, इसी वीडियो के अंदर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि लैच और फ्लिप फ्लॉप में क्या डिफरेंस होता है। अभी जस्ट याद रखिए कि ये लैप लैच भी बोलते हैं इसको। आगे बढ़ते हैं, S R flip flop are converted into D. S R से ही डी बनाया जा सकता है। जस्ट क्या करना है, उनके बीच में एक इन्वर्टर लगा दीजिए, एस और आर के बीच में क्या कर दीजिए, इन्वर्टर लगा दीजिए, बार लगा दीजिए। कैसे होता है इसके डायग्राम से समझते हैं। देखिए आपने एस आर का डायग्राम पढ़ा था, एस आर का ये डायग्राम था। अगर इसको छोड़ दीजिए सिर्फ इस वाले पार्ट को कि दो नोर गेट और दो एंड गेट, दो नोर और दो एंड गेट लगाकर हम क्या कर सकते थे, हम एस आर बनाते थे। एस आर के अंदर क्या करना है, अगर आप एक इन्वर्टर लगा दीजिए, इन्वर्टर का मतलब क्या है, जो यहां से इनपुट आ रहा है उस इनपुट का बार आप यहां पर भेज दीजिए, तो उसको भेजने से क्या होगा, ये जो एस आर फ्लिप फ्लॉप है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, आपके डी फ्लिप फ्लॉप में कन्वर्ट हो जाएगा। I hope आपको क्लियर हो गया होगा, दोनों के बीच में जस्ट इन्वर्टर लगाना है, मतलब आपने सिर्फ एस आर का डायग्राम को याद रखना है, बाकी डायग्राम आपके इजीली बन जाएंगे। ट्रुथ टेबल देखिए बहुत ईजी है, इस बार आपका सिर्फ एक ही इनपुट है, हर बार आपके दो थे, एस आर में भी दो थे, जेके में भी दो थे, इस बार एक ही इनपुट है डी, दैट is zero और वन। अगर जीरो है तो आउटपुट क्या आएगा, जीरो, अगर वन है तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। तो बहुत सिंपल सी ट्रूथ टेबल है। इसकी करेक्टरिस्टिक टेबल देखते हैं। करेक्टरिस्टिक टेबल में हमने क्या करना होता है, आपको ध्यान ही है कि आपने इसको दो दो बार लिख लेना है। तो देखिए अगर डी जीरो है और डी वन है, क्यू एन की वैल्यू को सोच लेते हैं, क्यू एन या तो जीरो होगा या वन होगा, क्यू एन या तो जीरो होगा या वन होगा। अगर डी जीरो है तो हमेशा आउटपुट जीरो आएगा, क्यू एन की वैल्यू चाहे कुछ मर्जी हो, चाहे जीरो हो चाहे वन हो। डी अगर वन है तो क्यू वन की वैल्यू चाहे जीरो हो चाहे वन हो, आउटपुट हमेशा क्या आएगा, वन आएगा। तो ये करेक्टरिस्टिक टेबल हो गई आपकी। And the next one is the characteristic equation. इसको भी लर्न करना है, बहुत सिंपल सी इक्वेशन है। इस बार क्या इक्वेशन है, क्यू एन प्लस वन की वैल्यू कितनी होती है, डी होती है, जस्ट डी। तो आपने इसको याद रखना है। And the last flip flop that is the toggle flip flop या टी फ्लिप फ्लॉप। इसको स्टार्ट करते हैं। नाम से क्लियर है टॉगल, तो जो भी आप इनपुट दोगे उसका क्या हो जाएगा, टॉगल हो जाएगा। Toggle flip flop obtain from JK flip flop. D किससे बना था, एस आर से बना था, और टी किससे बन रहा है, जेके फ्लिप फ्लॉप से बन रहा है, क्योंकि टॉगल वाली कंडीशन किसमें मिलती है हमें, सिर्फ जेके फ्लिप फ्लॉप में मिलती है। In JK flip flop when the input J and K are connected to provide a single input by T. J और टी से क्या करना है, जे और के का यूज करके हमने एक सिंगल इनपुट देनी है, दैट इज टी. तो इसके डायग्राम से समझते हैं।
देखिए यहाँ पर जेके का आपको ये गिवन है लॉजिक डायग्राम। जेके के अंदर हमने क्या किया, जो जे और के का आपकी अलग अलग इनपुट थी उनको मिलाकर हमने एक सिंगल इनपुट बना दिया, दैट इज द टी. दोनों के लिए एक सिंगल इनपुट बना दिया। और सिंगल इनपुट के अंदर हमने क्या किया, अगर हमने जीरो दिया, मतलब जे और के दोनों की वैल्यू जीरो हो, अब याद करिए जे और के दोनों जीरो हो तो आउटपुट क्या आता था, क्यू वन आता था। आउटपुट क्या आता था, क्यू वन। और जे और के दोनों वन हो तो आउटपुट क्या आता था, क्यू एन बार आता था। तो ये टेबल जेके से ही बनी हुई है कि दोनों जीरो होने पर क्यू एन आता था, दोनों वन होने पर क्यू एन बार आता था। जीरो वन वाला तो केस हो ही नहीं सकता क्योंकि इस बार हमने दोनों ही वायर को एक साथ कनेक्ट कर दिया, तो दोनों की जो वैल्यू होगी वो क्या जाएगी, सेम जाएगी। तो टी के लिए अगर जीरो है तो क्यू एन, वन है तो क्यू एन बार। ये आपका ट्रुथ टेबल हो गई। करेक्टरिस्टिक टेबल के अंदर आपने टी की वैल्यू को टू टाइम्स लिख लेना है, अगेन टी की वैल्यू को जीरो और टी की वैल्यू को वन। क्यू एन की वैल्यू जीरो वन हो सकती है या जीरो वन हो सकती है। अगर टी जीरो है तो क्यू वन की कोई भी वैल्यू हो, आपने क्या करना है, क्यू वन की वैल्यू का क्या कर देना है, जीरो के केस में क्यू वन ही लिख देना है। देखिए जीरो के केस में क्यू वन आंसर आता है, तो क्यू वन जीरो है तो जीरो, वन है तो वन। अगर वन है, टी की वैल्यू क्या है, वन है, तो क्यू वन का क्या कर दो, टॉगल कर दो, जीरो है तो वन कर दो, वन है तो जीरो कर दो। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, करेक्टरिस्टिक इक्वेशन भी बना सकते हैं इसकी। इस इक्वेशन में देखिए क्या है इसकी equation, Q N plus one equals to T bar Q N plus Q bar N T. तो ये करेक्टरिस्टिक इक्वेशन है। देखिए इन चारों की जो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन है आपने अच्छे से लर्न करनी है। यूनिवर्सिटी एग्जाम के अंदर भी आपसे क्या नाम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के अंदर या आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम, जितने भी कंप्यूटर साइंस के एग्जाम होते हैं उन सब में बहुत बार पूछी गई है करेक्टरिस्टिक इक्वेशन के बारे में, तो उसको एज इट इज लर्न कर लीजिए। एंड लास्ट थिंग जो मैंने आपको कहा भी था पहले कि मैं फ्लिप फ्लॉप और लैच में आपको डिफरेंस बताऊंगा, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूनिवर्सिटी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पढ़ते हैं इनके बीच में difference. A flip flop always have a clock signal. सबसे बेसिक और सबसे मेन जो डिफरेंस यही है कि फ्लिप फ्लॉप के अंदर क्लॉक सिग्नल का यूज किया जाता है। आपने जितने भी लॉजिक डायग्राम देखे होंगे उसमें देखा होगा कि हमने क्लॉक पल्स दी है। अगर क्लॉक पल्स देते हैं तो वो फ्लिप फ्लॉप कहलाएगा, अगर नहीं देते हैं तो वो लैच कहलाएगा। बस एक सिंगल सा डिफरेंस आपने ये याद रखना है, इन दोनों के बीच में मेन डिफरेंस यही होता है। And the next thing is, next thing क्या कहता है, it check the input but change the output. Input को तो चेक कर लेगा बट आउटपुट तभी जनरेट करेगा only at the time defined by the clock signal और एनी अदर कंट्रोल सिग्नल। कि जैसे ही हम क्लॉक सिग्नल देंगे उसी टाइम पे ये आउटपुट जनरेट करेगा, इनपुट जरूर ले लेगा लेकिन आउटपुट जनरेट नहीं करेगा। Latch is an electronics device which changes its output immediately based on the applied input. इसमें जैसे ही हमने इनपुट दिया उसी टाइम ये आउटपुट जनरेट कर देगा, इसको कोई क्लॉक पल्स का वेट करने की जरूरत नहीं होती है। And next thing is They are classified into asynchronous और सिंक्रोनस फ्लिप फ्लॉप। देखिए इसमें क्लॉक पल्स का यूज हो रहा है तो उसको सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस की कैटेगरी में डिवाइड करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर जब क्लॉक पल्स ही नहीं है तो इस टाइप का कोई क्लासिफिकेशन यहाँ होता ही नहीं है। And the next thing is it is a edge trigger device. अब देखिए, और ये है लेवल ट्रिगर। अब ये दो नए वर्ड आते हैं और ये यूनिवर्सिटी एग्जाम में स्पेशली अलग से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एज ट्रिगर और लेवल ट्रिगर में क्या डिफरेंस होता है, तो इन चीज को भी हम समझ लेते हैं। एज ट्रिगर और लेवल ट्रिगर। देखिए लेवल ट्रिगर का मतलब क्या है, ये देखिए ऊपर की तरफ ये जो लाइन है ये बता रही है लेवल को, ये होता है लेवल ट्रिगर। एज ट्रिगर का मतलब ये देखिए ये एज ट्रिगर को दिखा रहा है, ये एरो देखिए ऐसे, एरो का मतलब है ये पॉजिटिव एज ट्रिगर है, ये नेगेटिव एज ट्रिगर है। तो आपको कोई बोले एज ट्रिगर का मतलब कि जब आपका जो इनपुट होगा वो इस तरीके से होगा, मतलब आपका लेवल के ऊपर होगा जब इनपुट, तब फ्लिप फ्लॉप काम करता है। और जब आपकी वैल्यू देखिए ये तो जीरो से वन हो रही हो, जीरो से वन होने का मतलब क्या है पॉजिटिव एज ट्रिगर, या वन से क्या हो रही है जीरो हो रही हो, हुई नहीं है हो रही हो, उस टाइम पे नेगेटिव एज ट्रिगर। तो ये एज ट्रिगर पे काम करता है, ये लेवल ट्रिगर के ऊपर काम में ले आता है। तो ये था कंप्लीटली फ्लिप फ्लॉप के बारे में, उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं हमने सब यहाँ पर कवर किए हैं। आई होप आपको क्लियर होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.